तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है। तो आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि मैं स्टार्ट करने वाला हूँ एक न्यू सीरीज को जिसका नाम है I am another world tycoon. तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में एक बंदा अपने बारे में इंट्रोडक्शन देता है। वह बताता है कि मेरा नाम जूफेई है और मैं एक कॉलेज का स्टूडेंट हूँ जो ग्रेजुएशन होने के बाद नौ से पाँच बजे तक काम करता है। लेकिन एक बात है जो मुझे वास्तव में परेशान करती है, स्कूल की नंबर वन ब्यूटी मुझे बे इंतहा प्यार करती है और वो मुझे पागलों की तरह पीछा कर रही है। लेकिन वह और मैं एक ही दुनिया में साथ रहने के लिए नहीं बने हैं। मैं उसके बिल्कुल भी लायक नहीं हूँ, इसीलिए मुझे उसकी फीलिंग्स का जवाब देने की हिम्मत नहीं है। और एक एक्सीडेंट के बाद में मैंने वास्तव में दूसरे वर्ल्ड में जाने की पावर्स हासिल कर ली और यह पावर ऐसा लगता है कि इस पावर के माध्यम से मैं आगे और पीछे दोनों वर्ल्ड में ट्रेवल कर सकता हूँ। इस वर्ल्ड में आने के पहले दिन ही मैं एक घायल महिला से मिला। मैंने उस पर दया दिखाते हुए उसे बचाया, लेकिन वह वास्तव में मुझसे शादी करना चाहती है और मुझे एक बेहतरीन दामाद बनाना चाहती है। एक बड़े आदमी के रूप में मैं एक जरूरत से ज्यादा दामाद कैसे बन सकता हूँ? अरे नहीं, अब मैं क्या करूँ? मैं बहुत उलझन में हूँ। दो खूबसूरत महिलाओं द्वारा पागलों की तरह पीछा किया जा रहा है। जुफेई स्कूल की नंबर वन ब्यूटी के बारे में बताता है। उसका नाम जियाचू है। वह एक एकेडमिक टॉपर है और इसके साथ साथ वह एक ऑलराउंडर, एथलेटिक, इंटेलिजेंट, जेंटल और समझदार भी है। ऐसी लड़की को भला कोई कैसे पसंद नहीं कर सकता।
लेकिन मेरे बारे में क्या? सामान्य दिखता हूँ, सामान्य एबिलिटीज और लोगों की भीड़ में कभी भी ध्यान नहीं दिया जाएगा। ग्रेजुएशन के बाद नौ से पाँच तक काम करना चाहिए और एक ऐसा जीवन जीना ही जो मैं अंत तक देख सकता हूँ। लेकिन एच सिटी में जिया फैमिली की बेटी के रूप में सीनियर जिया चू के लिए यह अलग है। वह ग्रेजुएशन होने के बाद फैमिली बिजनेस में एंटर करेगी। मुझमें और जिया चू में मूल रूप से दो समानांतर रेखाएं थीं जो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती थीं। जूफी वहां से यह कहते हुए जाने लगता ही कि यहाँ सीनियर का मतलब सेनपाई यानी कि स्कूल में एक क्लास हायर है कि तभी वो जिया चू जूफी के कंधे पर हाथ रखते हुए कहती है, जूफी टिल्ड आपने क्लास के दौरान कड़ी मेहनत की है। मैं हम दोनों के लिए मिल्क और ब्रेड लाई हूँ, क्या हम एक साथ खाएं? जूफी थोड़ा घबराते हुए कहता है, आजिया चू कोई जरूरत नहीं, मुझे अभी भी बहुत कुछ करना है, इसलिए मैं आपका साथ नहीं दे पाऊंगा। जियाचू उसकी बात सुनकर हैरान हो जाती है। ए? जियाचू कहती है, तो फिर कल ठीक होगा, कल मैं। जूफी उसकी बात बीच में कटते हुए कहता है, मैं कल भी व्यस्त रहूंगा, क्षमा करें सेंपाई। फिर जूफी वह से जाते हुए अपने मन कहता है।
कचरे का काउंटर अटैक नॉवल में ही होता है और एक व्यक्ति के रूप में जो उसे लाइक करता हूँ, मुझे उसके लिए सबसे बेस्ट चॉइस बनाना चाहिए। तभी जियाचू जूफी की टी शर्ट को पकड़ लेती है और रोते हुए कहती है, क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं जूनियर जूफी को परेशान कर रही हूँ, या ऐसा इसलिए है क्योंकि मेरी पिछला कबूलनामा इतना अतिरंजित था कि इसने आपको डरा दिया? तुम बहुत अच्छे हो, इसलिए मुझे डर है कि मेरे यंगर जूफी को कोई और ले जाएगा, तो मैं हेल्प नहीं कर सकती, लेकिन कबूल कर सकती हूँ। सीनियर जियाचू मैं जूफी फिर से मन में कहने लगता ही, वास्तव में मैं अपनी जियाचू के साथ पहले भी मिल पाया था, लेकिन एक सप्ताह पहले कबूल करने के बाद से सीन चेंज होता है और हम एक बंदे को देखते ही जो कि जूफी से कहता है, ओए जूफी सुन, जल्दी जा और अपनी विंडो से नीचे देख। जूफी कहता है, अरे भाई जाना ना, मैं एक फाइट के बीच में हूँ, मुझे परेशान मत कर। वो बंदा कहता है, अबे तेरी तो क्या सारे दिन गेम खेलता रहता ही, अबे नीचे तो देख, तेरे लिए एक सरप्राइज है। हुआ? नीचे नीचे क्या हो रहा है? जूफी जैसे ही विंडो के पास एक नीचे देखता ही, वह देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती ही। जूफी कहता है, क्या वह नीचे सीनियर जियाचू है? हम देखते ही जियाचू ने बहुत सारी कैंडल्स से लिखा होता है, स्टूडेंट जूफी चलो एक साथ रहें। जूफी का दोस्त कहता है, बहुत खूब बही, तू तो बहुत छुपा रुस्तम निकला भाई, तूने मेरे को बताया भी नहीं कि तूने स्कूल की टॉपर को पता लिया ही। जूफी अपने मन में बोलता है, मैं अभी कुछ हफ्ते पहले ही अपनी सीनियर जियाचू से मिला हूँ, फिर भी उसने मेरे लिए यह किया। यह सब देखकर बाकी के लौंडे कह रहे होते ही, वाओ, मैं पहली बार ऐसा कुछ देख रहा हूँ जो उसके लिए इतनी हिम्मत कर रही है कि उसके लिए ऐसा कुछ करे। वहीं पर तीसरा बंदा बोलता है, क्या तुम नहीं जानते कि यह अबैंडन्ड ट्रेडिंग हाउस से है? इसके कई सारे मतलब आपको स्क्रीन पर शो होते होंगे। अब आगे वहीं पर जियाचू के पास एक लड़की आती है और वो उससे कहती ही, तुम यूनिवर्सिटी की बेस्ट स्कूल फ्लावर हो, क्या तुम ठीक हो जब लोग तुम्हारे बारे में इस तरह की बातें कर रहे हैं?
जियाचू स्माइल करते हुए कहती है, अरे हाँ, मैंने तो पूछा ही नहीं, क्या इससे स्टूडेंट्स को परेशानी होगी? तो I am another world tycoon का एपिसोड एक यहीं पर एंड होता ही। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो कमेंट जरूर बताएं और आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।
I love the.